प्रेंट्स आज की इस वीडियो हम देखेंगे कि हम दो परवाले तुफान फैन यानिके फर्राडे फैन की ऐलमूनिय में बाइंग किस तरह से करेंगे और उसके अंदर कौन सा डेटर डालेंगे तो तुफान फैन यानिके दो परवाला जो पंका होता है वह 2880 आर्पियम में होता यानि कि हाई स्पीड में होता है वीडियो सुरू करने से बला आप चैनल पर ना आया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें तो परवाले फर्राटे का इस्टेटर इसकी हम रिवाइडिंग करने वाले हैं अगर हम इसकी कोर की लैंद की बात क है तो लच्छी की लेंद रखने वाले हम यहां पर सत्रा इंच यानि कि अगर इसको सरकल में आपेंगे तो बहुत चोंतिस इंच हो जाएंगे तो फटवर्स हम इसकी क्वाइल्स बना ली है और इसको हमने रिवाइडिंग किया है 32 नंबर के ऐलिमूनियों वायर से और इस पहली कोईल हम उठा लेंगे और इसको हम किसी भी सुलोट के अंदर डाल देंगे इसकी जो लीड रखेंगे हम वह हम अपनी साइट रखने वाले हैं तो इसका पहला से हमने अपनी साइट डाल दिया है और उपर से हम यहां पर साथ नंबर का पीवी सी पेपर डाल रहे हैं PEPPER को हमने चोको से यह फायदा होता है कि उपर में पेपर दमाने की जरुरत नहीं पड़ती है उसके बाद इसका दूसरा सेरा अधर 5 dem to चाहरे 5-6 साथ 8 8 पिच पर आम इसका दूसरा स्रा है डाल देंगे और उसके बाद इसके ल islands सा क्यीकश 뜨ाघ बएब हम सामने साइट कोई पढ़ी है उसके बगल में हम डाल देंगे और इसके उपर से हम पेपर लगा लेंगे इसका दूसरा सिरह यहीं से एक, दो, तीन, चार, पांच, चार, साथ, आट, नो, दस, पिच पर हम इसका दूसरा सिरा डाल देंगे यहाँ पर हम क्वाइल्स को बहुत ही आराम से डालेंगे क्यों क्योंकि यह जो है ऐल्मूनियम की बाइनी है अगर जल्दवाजी करेंगे तो तार तूट सकता है क्वाइल डालने के बाद हम इसकी सेटिंग कर लेंगे थोड़ी सी और उसके बाद सामने वारा सिरा हम दोवारा से घुमाएंगे और इसको हम हर वार हमारी साइट जो क्वाइल्स पढ़ी है उसके बगल वाली सलोट में हम इसको डालेंगे उसको डालने के बाद थोड़ी सी सेटिंग और कर लेंगे और उसके बाद इसके दूसरे से को हम यहीं से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, बारा पिछ पर हम इसका दूसरा सिरा डाल देंगे और उसके बाद इसके उपर पेपर लगा देंगे और उसके बाद इसकी हम अच्छे तरह से सेटिंग कर लेंगे तो यह हमारी पहली कोईल पढ़ चुकी है तो इसको हम घुमा लेते हैं और यहां पर यह है इसका पहला सिरा और यह रहा है इसका दूसरा वाला सिरा अब हम इसके अंदर दूसरी कोईल डालेंगे तो इस टेटर को हम घुमा लेते हैं तो इसका पहला सिरह सामने वाली साइड है और दूसरा सिरह हमारी-वाली साइड है है पिस सदस्य नहीं हो इसे दो चूछोड स्थ आप शोड़ने के बाद यहां पर हम डाल देंगे और पेपर लगाने के बाद इसका दूसरा तरह से दीन हमने पहली काई डाल लिए एक दो तीन चाहर पाँच सद अठेसा पर इसको यहां पर आप देख सकते हैं पहली कई乾सा साइड है और दूसरी讲 का लाक्षा हामारा इस साइड यानि कि जो सीरे है वह आमने सामने रहने चाहिए पहला और बीच आम ने सामने ही रहना चाहिए ठोड़ सी हेल आपके साल हैं बाद हों करेंगे के कौणकर यह अल्मूनилась करते हैं अब हम हिसके अंदर हो लेंगे डालेंगे अब ची के जो लेंद रखेंगे हम बहुत सब्सट्राइज इंच रखेंगे यानि कि आदा इंच लच्छी की लेंद घटा देंगे सोला भी रख सकते सोला थोड़ा टाइट हो जाएगा तो अब इस्टाइड की कोईल फटवर्ट से हम बना लेते हैं यहाँ पर जो हमने कोईल के सिरे रखे हैं वो डबल कर दी है ताकि जो हम करेंगे त आद कोईल बनाना स्टार्ट करेंगे अंदर भी 32 नंबर का एलीमूनियों वायर यूस किया है और इसके अंदर भी हमने 280 टंस डाली है पर कोईल के अंदर आप देख सकते हैं 280 हमने यहां पर डाली है तो को बाहर को निकाल लेते हैं यहां पर को आज चुकी है तो को बाहर वाली स्टोट में हम इसका पहला सिरह डालेंगे और जिस तना से साब्धाूर करेंदेंगे और पहले सिर्णा करेंगे और उसके और उसको हम अपनी साइड जो हमने क्वाइट डाली उसके बगल में इसको हम डालेंगे यहां पर हमने रणिंग डालने के बाद सप्रेटर के तोर पर कोई भी सर्जिकल टेप नहीं लगाया डॉक्टर टेप बगेरा क्यूंकि हम इसके अंदर बाद में सप्रेटर पेपर उसको हम अपने साइड डाल देंगे और इसका दूसरा अब आ जब इसके करेंगे तो पीछे की टेपिंग हमने कंप्लीट कर दिया हम इसके कनेक्सें करेंगे तो यहां पर यह है इसकी चार लीडे दो लीडे यह रेनिंग बाइनग की हो गई दोनों ही लीडे इस्टाडीड बाइनिंग की आमने सामिन ही रहनी चाहिए सिलिप डाल लेते हैं तो कि यहां पर ने सिर्फ दो लीड'ों के अंदर से बनाएंगे तो पहले हम इतर पेपर लगा लेते हैं अलुद्र, कि ऑफ्रेटर पेपर हम थ्रोड़ सा निहान से लगाएंगे कि इस आएंगे और अब इसके बाद एक लंबा सिलिप का टॉकडर डाल देंगे अब हम इसके अंदर लीड जॉइंट करेंगे तो पहले तार को हम जला लेते हैं हलका सा एलमुनियम का वायर है और उसके बाद इसको इसको करेंगे आराम से चाहें तो आप यहां पर लीड जो कि हमारी केपसिटर में जाएगी तो रेनिंग और स्टाइटिंग दोनों में हमने लाल कलर की लीड जॉइंट करी है और उसके बाद यहां पर यह हमारी कॉमन है तो यह हमारी कॉमन हो जाएगी कॉमन हमने अंदर से बना दिये जो हमारी रेड कलर की दोनों लीड है उसक कि इसके अंदर हमारी बरावर टंसे लडिंग में बीडोसी टंस ए और इस्टॉस्त इंग में एंधी लाल करमाइब की लीड़े लगाई हैं अगर इसमें टंस कम ज्यादा होती थो आपर हम कोई भी दिक्ट नहीं है में कि प्लिटु के अंदर इस कर्दिया और अब हम कि टेपिंग करेंगे और यहाँ पर हमारी रेंग की दोने लीडा बोल रही हैं स्टार्टिंग मी पूल रही है यहनि कि हमारे चाहिए जिब हम इस टक चाहिए अब सुब लगाएंगे तो स्री थोड़ी जादा जलेगी तो आप टेपिंग अपने हिसाब से कर सकते हैं चाहें फंदे वाली कर सकते हैं चाहें तो आप नॉर्मल वाली कर सकते हैं यहाँ पर हम नॉर्मल वाली टेपिंग कर रहें तो फड़ा वड़ा सम टेपिंग कंप्लीट कर लेते हैं यहां पर हमारी टेपिंग कंप्लीट हो चुकी है अब हम क्या करेंगे जो हमने पेपर डाले वैसे पेपर तो इसके ओपर बानिस लगा रहे हें तो हैं सब्सक्राइब मोटर के अंदर बलता करों कि वार्नियी में यह उल्हाइब है lo that यह है कि मोटर की लाइफ बढ़ जाती है और बानिस लगाने का डिस अड्वान्टेज यह है कि अगर मोटर रिपेर करने की ज़रूद पढ़ जाए तो फिर एलमुनियम की मोटर रिपेर नहीं हो पाती है बारने से टालने के बाद तो फिलाल हमने बानिस कर तो फ्रेंड इस देटा के हिसाब साब दो परवाले फर्राइटेफ हैंड की बाइंडिंग कर सकते हैं और इसके अंदर हम जो लगाएंगे वह सब्सक्राइब को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने को मिलती रहें और हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करना बिल्कूल भी ना बोलें इंस्टाग्राम का लिंक आपको किसी वीडियो की डिस्क्राप्शन में मिल जाएगा